सो फ्राइडे के दिन पे मार्केट ने अच्छा खासा नीचे के साइड रैली दिखाया, स्पेशली निफ्टी। और अब अगर आप एस जी एक्स निफ्टी उठा के देखते हो तो कहीं ना कहीं 50 पॉइंट्स प्लस है, तो मतलब मंडे को हाई प्रोबेबिलिटी है गैप अप ओपन होगा। अब मुझे लगता है कि अगेन वो रेंज के अंदर आ चुका है। आने वाले हफ्ते में या तो कोई ना कोई bank niftyniffty के ऊपर पुलिस कंप्लेन करने वाला है, या जो ऑप्शन बायर है एनएसई के, एनएसई के बाहर जाके धरना देने वाला है। मार्केट इतना ज्यादा साइडवेज हो चुका है, इतने कम रेंज में ट्रेड कर रहा है। तो चलिए देखते हैं मंडे के दिन पे मार्केट क्या प्रोबेबिलिटी है, कहां हमको प्लान करना है। Let's discuss that.
यहाँ पर देख लेते हैं कि हमारा S G X Nifty Friday के दिन पे क्या गोल खिला रहा था। 52 पॉइंट्स के आसपास यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ दिख रहा है। ग्लोबल मार्केट भी फ्लैट टू पॉजिटिव यहाँ पर क्लोज हुआ है फ्राइडे के दिन पे। अब बात करते हैं कि क्या करना है मंडे के दिन पे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, अगर मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ जो उसकी रीसेंट ट्रेंड लाइन है, तो सब कुछ बढ़िया है। यहाँ पर दिख रहा है कि चलो बॉस एक चैनल पैटर्न था, उसको bank nifty ने यहाँ पर ब्रेक किया, ये ब्रेक हुआ, ये रीटेस्ट हुआ और कहीं ना कहीं नीचे की तरफ मार्केट यहाँ पर आया। उस एंगल से अगर हम देखते हैं यहाँ पर तो चलो यहाँ पर डाउन ट्रेंड भी हो गया, ये high low lower high lower low और मार्केट नीचे की तरफ यहाँ पर आ सकता है, ठीक है। साथ में अगर हम यहाँ पर क्या करें, टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची भी ड्रॉ करेंगे, टॉप ये बॉटम, तो मार्केट यहाँ पर परफेक्टली 50% का रिजेक्शन लेते हुए नीचे की तरफ यहाँ पर आया हुआ है। कोई यहाँ पर डाउट है ही नहीं कि मार्केट डाउन ट्रेंड के हिसाब से। अब यहाँ पर सरप्राइज फैक्टर ये है कि मंडे के दिन पे मार्केट गैप अप खुलने वाला है। साथ में अगर हम इसको थोड़ा सा अलग एंगल से देखते हैं, ये सब हटा देते हैं कि चलो आपने ये देखा, अब एक नजरिया और यहाँ पर देखते हैं और यहाँ पर हम लोग एक ऐसा जोन मार्क करते हैं। तो यहाँ पर क्या है, ये तो बहुत सपोर्ट है, ये तो सपोर्ट है, ये भी सपोर्ट है, यहाँ पर भी सपोर्ट है और यहाँ पर भी मार्केट सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। तो देखिए ये हो गया हमारा लोअर रेंज और ये है हमारा अपर रेंज, जिसको अभी तक मार्केट ने ब्रेक नहीं किया और शायद बहुत लोग ये भूल चुके होंगे और इस चक्कर में यहाँ पर सेलिंग वाली पोजीशन यहाँ पर लेके गए। अब करना क्या है मंडे के दिन पे, प्रोबेबिलिटी की गैप अप वगैरह खुल जाएगा। तो देखो मार्केट ने जितनी बार ऊपर के लेवल्स पर टेस्ट नहीं किया उतनी बार नीचे के लेवल्स को टेस्ट किया है। अगर हम यहाँ पर सेंटिमेंट समझने की कोशिश करें या एक क्या प्लान हो सकता है मार्केट का वो समझने की कोशिश करें, तो इस उस हिसाब से मैं यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। देखो यहाँ सपोर्ट था, यहाँ सपोर्ट था, यहाँ सपोर्ट था, यहाँ सपोर्ट था, अब यहाँ पर सपोर्ट था। अब अगर ये डायरेक्टली ब्रेक करके नीचे की तरफ आ जाए तो बाय कौन करेगा, कोई नहीं करेगा। अब मार्केट का यहाँ पर प्लान मुझे ये बनते हुए दिख रहा है कि बॉस कहीं ना कहीं यहाँ साइडवेज लोगों को ये एक्सपेक्टेशन होगी कि अब बहुत बार टेस्ट हो चुका है, अब यहाँ पर हम सेल करके जाते हैं, और उस चक्कर में मार्केट खुल रहा है यहाँ पर नेक्स्ट डे पे गैप अप, सिंपल। अब यहाँ पर गैप अप खुलेगा तो क्या प्रोबेबिलिटी है, लोग यहाँ पर रुके रहेंगे, 90% चांस है कि लोग यहाँ पर अपना एग्जिट कर देंगे और ये ही एग्जैक्ट सही मौका होगा हमारे लिए यहाँ पर हम ट्रेड एग्जीक्यूट करें। कैसे, विथ लॉजिक्स मैं यहाँ पर आपको समझाता हूँ। देखो सेलिंग के हिसाब से देखना है, कैसे देखना है वो मैं आपको समझाता हूँ। देखिए ये टॉप से लेके ये हम फिबोनाची ड्रॉ करेंगे टॉप से लेके बॉटम तक, और इसको थोड़ा सा मैं अभी आपको जूम इन करके दिखाता हूँ ताकि आपको ये क्लियरली आपके मोबाइल स्क्रीन के ऊपर भी अगर आप देख रहे हो तो आपको दिख जाए। देखो अब अगर लेट से मार्क अगर 50 पॉइंट्स के आसपास अगर निफ्टी प्लस खुलने का चांस है तो 100, सवा सौ, डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास bank nifty भी खुल सकता है। 100 पॉइंट भी पकड़ लेते हैं हम लोग। 990 के आसपास ये खुल रहा है। नेक्स्ट इसका अगर समझो हम पकड़ लेते हैं कि चलो 44,100 के आसपास ये खुल सकता है, तो यहाँ पर क्या है 38.2% के आसपास का रिजेक्शन है। साथ में यहाँ पर क्या है, ये अपना ट्रेंड लाइन वाला रिजेक्शन है, ये रिजेक्शन, ये रिजेक्शन और ये रिजेक्शन। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक दो रेड कैंडल देखेंगे ऐसा बनते हुए, जिसकी प्रोबेबिलिटी थोड़ी बहुत कम है। क्यों? क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर लोग सेलिंग करते हुए गए हैं, गैप अप खुलेगा तो वो एक आधा दो मिनट तो जरूर वेट करेंगे, वो उम्मीद से कि हो सकता है कि यहाँ से नीचे की तरफ आ जाए, नीचे की तरफ आ जाए, नीचे की तरफ आ जाए। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, थोड़ा स्मार्ट प्लान बनाएंगे, जाने देंगे थोड़ा मार्केट को ऊपर। मार्केट यहाँ खुलता है, यहाँ खुलता है, यहाँ खुलता है, ये जो तीनों लेवल है ये तीनों सेलिंग वाले लेवल है। तीनों लेवल मैं आपको बता देता हूँ, 44,190 आपका 44,120 और प्लस 44,050, ये जो तीनों लेवल है तीनों फिबोनाची लेवल्स हैं, ये तीनों सेलिंग के लिए बने हैं जिसमें डाउन ट्रेंड कंफर्म हो चुका है। इन लेवल्स के आसपास हम सेलिंग का प्लान कर सकते हैं। जब तक लेट्स से ये लेवल्स डिफेंड है तब तक हम सेलिंग का प्लान करेंगे, और प्लस लेट्स से अगर फ्लैट खुलने के बाद नीचे की तरफ आता है 43,790 ब्रेक कर देता है तो वो तो सोने पे सुहागा हो जाएगा हमारे लिए कि चलो अब यहाँ से तो ये नीचे के लेवल्स की तैयारी कर चुका है, इसका नेक्स्ट टारगेट बैठेगा 43,500। फ्लैट खुलता है तो भी सेलिंग के हिसाब से देखना है, एक ऐसा ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देंगे हम, 43,790 को ब्रेक करता है तो 43,500 का हम लोग यहाँ पर प्लान करेंगे। गैप अप खुलता है तो ये तीन लेवल्स हैं, इन तीन लेवल्स पे क्या देख सकते हैं, दो कंटिन्यूस रेड कैंडल बन जाए ऐसा डबल टॉप पैटर्न जैसा कुछ दिखे, या लेट्स से फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर थोड़ा बहुत गैप अप खुला, थोड़ा ऐसा ऊपर की तरफ जा रहा है, हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, अब यहाँ पर ब्रेकडाउन आ रहा है, तो वैसा भी हम प्लान कर सकते हैं। तो ये तीन लेवल्स का प्लान देखना इस लेवल्स पे या ये लेवल्स के आसपास हम प्लान कर सकते हैं सेलिंग के हिसाब से। अब let's say market gap up खुला और कंटिन्यूस ऊपर की तरफ जा रहा है, तो उस केस में क्या करें, तो देखो मार्केट को यहां रुकना है, यहां रुकना है, यहां रुकना है, नहीं रुक रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है। 44,290 को ब्रेक करके 3-5 मिनट वाला कैंडल क्लोज कर देता है। तो बॉस दिस इज क्लियर कि ना ही इसकी रिस्पेक्ट हुई, ना ही इसकी रिस्पेक्ट हुई, ना ही इस, इसकी रिस्पेक्ट हुई। ये लेवल्स पे सपोर्ट लेवल मार्केट ने बिहेव किया हुआ है, यहाँ पर काफी ज्यादा सेलिंग करने की कोशिश की जा रही है। अब मार्केट ने 44,290 को ब्रेक कर दिया है, इसके ऊपर सस्टेन होने की भी यहाँ पर हमको संभावना दिखाई है 3-5 मिनट के कैंडल पे क्लोज होने के बाद। और फिर हम लोग यहाँ पर प्लान कर सकते हैं हमारा जो अल्टीमेट टारगेट है 44,400।
444 वाला, this will be the first target. Next target 44,625 का। सिंपल क्या करना है, गैप अप खुलता है तो क्या करना है, गैप डाउन खुलता है तो क्या करना है, फ्लैट खुलता है तो क्या करना है, bank nifty का प्लान ये सिंपल में हम लोग ने यहाँ पर डिस्कस कर दिया है। बात करते हैं निफ्टी के अंदर, और ये भी यहाँ पर ध्यान रखिएगा ट्रेडर्स, जब तक रेंज के अंदर है ना तब तक अपने पैसे बचा के रखो। एक बार रेंज ब्रेक होगा ना ट्रेडर्स, यहाँ से आपको 1000 से 1500 पॉइंट का मोमेंटम मिलेगा, जो कि आपके ये जो दो हफ्तों से जो हम लोगों के छोटे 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 लॉसेस लेके जा रहे हैं ना मार्केट, ये सब सब के सब कवर करके देने वाला है। बट सिर्फ इसमें एक कंडीशन है कि आपने जब रेंज के अंदर मार्केट चल रहा था तब आपने छोटे छोटे लॉसेस लिए हैं, बड़ी क्वांटिटी में काम नहीं किया। एक बार रेंज ब्रेक होने दो, महीनों के प्रॉफिट कवर करके दे सकता है मार्केट, इतना मोमेंटम मार्केट देगा। सिर्फ सर लाइक कंडीशन सिर्फ यही है कि आपके पास इतना ज़्यादा पेशेंस है कि आप यहाँ पर वेट कर सके हो, नहीं तो अपना तो प्लान कंफर्म है ही। नेक्स्ट वीक अगर नहीं हुआ तो हम लोग धरना बैठ देंगे, नहीं धरना <laughs> लगा देंगे निफ्टी इसके सामने, एनएसई के सामने, ठीक है। चलो जोक्स अपार्ट, अब बात करते हैं निफ्टी में क्या करना है। तो देखिए ट्रेडर्स, निफ्टी ने यहाँ पर क्या किया है, अगर मैं ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूँ ये ऐसा, ठीक है, तो फ्राइडे के दिन पे निफ्टी ने यहाँ पर दे दिया है सिंपल सा यहाँ पर ब्रेकडाउन और मार्केट नीचे की तरफ आया। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज देखने लायक ये बनती है कि ये है हमारा सपोर्ट लेवल जिसके सामने आके निफ्टी ने क्लोजिंग दिया। ओके, मार्केट कंटिन्यूस नीचे की तरफ जा रहा है। क्या मार्केट ऐसा बिहेव कर रहा है, लाइक ऐसा बिहेव करता है क्या? जनरली नहीं करता है। मार्केट को अगर नीचे की तरफ जाना है तो वो अपसाइड रिट्रेसमेंट करेगा, वीक सेलर्स को निकालेगा, फिर नीचे आएगा, फिर अपसाइड रिट्रेसमेंट करेगा, वीक सेलर्स को निकालेगा, फिर नीचे की तरफ आएगा। ये नॉर्मल टेंडेंसी है, नॉर्मल नेचर है मार्केट का जो आपको समझना है। अब मार्केट इस सपोर्ट लेवल्स के आसपास आया है, कल 40-50 पॉइंट ऊपर की तरफ खुलने वाला है। हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची ड्रॉ करेंगे। चलो बॉस, अगर लेट से यहाँ खुल गया, ये सपोर्ट लेवल था, ये साथ में अपना यहाँ पर एक्सटेंड भी कर देंगे तो कहीं ना कहीं इसी लेवल्स के आसपास अपना इस ट्रेंड लाइन का रिटेस्ट लेवल भी आता है, मतलब 18,610। यहाँ देखेंगे हम लोग सेलिंग के हिसाब से दो रेड कैंडल या डबल टॉप पैटर्न, कुछ भी यहाँ पर आपको सेलिंग का दिखता है तो हम प्लान कर सकते हैं। 38.2% के आसपास देखिए, 50% के आसपास जो आता है 18666, इस लेवल्स के आसपास कुछ सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलता है तो हम देख सकते हैं। जब तक इन तीन लेवल्स के नीचे है तब तक सेलिंग का प्लान करना है, बाइंग का मत देखना ट्रेडर्स। भले ही ये 40 50 70 पॉइंट छोड़ देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बट हमको चाहिए कॉन्फिडेंस वाला मामला यहाँ पर। भले ही ये छोटा सा ब्रेकआउट वगैरह दिखता हो, मिस आउट होता है तो कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत ब्रेकआउट ब्रेकडाउन देखने के लिए मिलेंगे। पैसा बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको हमको संभाल के सही जगह पे इन्वेस्ट करना है, सही जगह पे लगाना है।
लेट्स से अगर कल के दिन पे मार्केट हमारा 18,690, जो कि ये लेवल है, इसके ऊपर तीन या पांच मिनट वाला कैंडल क्लोज दे देता है, तो हम समझ सकते हैं कि हाँ बॉस, ये जो फॉल आया था ये इतना पावरफुल नहीं है जो यहाँ पर भी सेलर्स अट्रैक्ट नहीं हुए, यहाँ पर भी सेलर्स अट्रैक्ट नहीं हुए, यहाँ पर भी सेलर्स अट्रैक्ट नहीं हुए। अब इसने 618 लेवल्स को यहाँ पर तीन मिनट या पांच मिनट वाला कैंडल क्लोज दे दिया। इसके बाद हम प्लान कर सकते हैं कि चलो यहाँ पर अपना तीन पांच मिनट वाला कैंडल क्लोज हो गया, बॉटम से लेके टॉप तक हमने फिबोनाची ड्रॉ किया, रिट्रेसमेंट आया, ब्रेकआउट जैसा बना, फिर हम प्लान कर सकते हैं 18,800 का हमारा जो अल्टीमेट अलमाइटी टारगेट बोल सकते हो लाइफ टाइम हाई का, वो अचीव कर सकता है यहाँ पर। I hope the point is clear. बहुत ही सिंपल वे में यहाँ पर मैंने आपको समझाया है कि sell on rise, sell on rise ही करना है। मार्केट ने सिग्नल दे दिया है। कल का जो गैप अप ओपन होगा वो वीक सेलर्स को निकालने का प्रयास किया जाएगा, जहां पर हाई प्रोबेबिलिटी है जिन्होंने सिर्फ ये सोचा कि अब तो क्रैश आएगा, ये आएगा, वो आएगा, तो उनको थोड़ा बहुत किक आउट करने के हिसाब से मार्केट गैप अप खुल सकता है। अच्छे लेवल्स मैंने यहाँ पर आपको बता दिए हैं, इन लेवल्स के आसपास थोड़ा सा सिस्टमेटिक वे में आपको देखना है, डबल टॉप पैटर्न वगैरह कुछ बनता है ऐसा, तो उसके ऊपर हम प्लान करेंगे। टेलीग्राम पे मैं अपडेट करने वाला हूं कि मेरा प्लान क्या रहेगा कल का, तो उस हिसाब से आप चाहिए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, एब्सोल्युटली फ्री है। आपके स्क्रीन के ऊपर फोटो फ्लैश हो रहा होगा, उसको स्कैन कीजिए और ज्वाइन हो जाइए हमारा एब्सोल्युटली फ्री वाला टेलीग्राम चैनल। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, लाइक बहुत कम हो चुके हैं ट्रेडर्स वीडियो के ऊपर। Will see you in the next video.